नमस्कार HBC विशेष में आपका स्वागत है मैं हूँ अनुपमा मिश्रा विशेष में आज की शुरुवात हम करेंगे उस अंधविश्वास से जो आज 21 सदी में भी कायम है जी हाँ हम बात कर रहे हैं ब्रह्मा नगरी पुश्कर के गया कुंड की क्या है ये अंधविश्वास आए देखते हैं एक और तो हम 21 सदी में होने का दम भरते नजर आते हैं वहीं दूसरी और पुश्कर में महिलाओं को कैसी यातनाय दी जाती है कुंड में सनान करा कर महिलाओं के शरीर से ये प्रेतात्माएं कैसे निकलते हैं वहीं दूसरी और आधुने की युग में भी अंधविश्वास देखा जा रहा है लेकिन लोगों का मानना है कि कुंड में सनान करने से प्रेतात्माएं निकल जाती हैं आईए देखते हैं खास रिपोर्ट आप इन तस्वीरों में साफ देख सकते हैं कि इन महिलाओं को किस तरह से कुंड में सनान कराय जाता है और महिलाओं के बालों को पकड़ कर कुंड में डुपकी लगवाते हैं ताकि इनके शरीर से पेत आत्मा निकल जाएं ये द्रेश देखकर आप चौक रहे होंगे लेकिन ये हकीकत है पीरों को देख गर अंदाजा लगाए जा सकता है कि आधुनिक यूग में भी लोगों में ये अंदि विश्वास नहीं तो फिर क्या है लेकिन लोगों का विश्वास है कि बावणी के जल इसपर्ष से उनके शरीर से भूत प्रेप और बुरी आत्माएं दूर हो जाती है वहीं दूसरी और लोगों का मानना है कि यसा करने से उनके भूत पेट दूर हो जाते हैं कहा जाता है कि सारे तीर थियात्रा ही की जाए लेकिन यहां नगर नहीं की तो सारी मतलब कंप्लीट नहीं है कहने का मतलब यहां की बहुत जरूरी जरूरी मानी जाती है और प्रेत आत्माओं से बताया जाता है यहां छुटकारा दिया जाता है और बड़े बुजुर्गों के पिंड़दान किये जाते हैं इसके वारे में हमें काफी खुछ सुन रखाया पहले से भी बुजूर्गों की आत्मा के लिए मोक्ष मिलता है यहां शांती प्राप्त होती है उन्हें और हमारे बूले चुके सभी बड़े बुजूर्गों को शांती प्रदान दिया बुराओं की अनुसार जिस व्यक्ति का अकस्मे के निधन हो जाता है वे व्यक्ति कई इच्छाओं को अपने साथ ले जा सकता है उन्हें अधूरी इच्छाओं को भूरा करने के लिए उस व्यक्ति की आत्मा किसी अन्य व्यक्ति के शरीर में प्रिवेश कर जाती है और इस शरीर की आत्माओं को मौख शुमिल सके हलागि आज के जिउग में इसे अंद विश्वास के अलावा कुछ नहीं माना जा सकता लेकिन कई बार विज्ञानिक शोदों में भी ये सच्चाई सामयाई है आज के इस युग में इसे चाहे अंद विश्वास कहे या फिर लोगों का विश्वास मामला चाहे जो भी हो लेकिन लोगों का मानना है कि इस कुंड में सनान करने से भूत प्रेद दूर हो जाते हैं अब चाहे इसे कुछ भी कहो फिलाल वक्त एक ब्रेका बने रही हमारे साथ ब्रेक के बाद आपका स्वागत है हिंदू पंचाग के अनुसार चतुर्थी और मंगलवार का सयोग होता है उस दिन इस अवियोगा बावली में साक्षात गया माता निवास करती है इस विशेज दिन बावली के जल के सपर्ष मातर से शरीर को आत्माओं के प्रकोप से निजात मिल जाती है आये देखते हैं ये रिपोर्ट प्रदान करने से पठकती आत्माओं को मुक्ती मिल जाती है ऑ्रदान करने से थे दोिए रिपोर्ट पांते लुखनी प्रक düşाष्य टुषित कर्सभाद। वही पदम पुराण मेली की सच्चाई से इस बात को मजबूती मिलती है जिसमें लिखा है कि जब भगवान राम ने मद्धि पुषकर में सनान किया था तो उसी रात उन्हें सपने में अपने पिता दर्श्रत परिवार के साथ बैठे दिखाई दिये थे भगवान राम ने जब इस रहस का करण विद्वान रिश्यमूनियों से पूछा तो उन्हें ने बताया कि आपके पिता की आत्मा को अभी मोक्ष नहीं मिला वह आत्मा अपनी मोक्ष प्राप्ति के लिए पिंडदान चाह रही है इसके बाद रिश्यों ने अव्योगा बावली के महत्व को शीराम को बताया उसके बाद भगवान राम ने इस बावली में अपने पिता दर्शत के पिंडदान करने को कहा बगवान राम ने भी रिश्टियों के बताए गए मार्ग दर्शन के अनुसार इस बावडी में अपने पिता दर्शत का शाद किया ऐसा करने से राजा दर्शत की आत्मा को शान्ती मिली ऐसा बताए जाता है गया कुन में सिनान का यह मेतु है कि दाजा राम चंदर जाय ते अपना पिता दर्शत का पिंदान दिया था तो यहां पे जो भी आता है आज के दिन मेला लगता है अपना जी दिन भी चोद मंगलवार होता है उसी का यहां मेला लगता है वेसे तो बारा मेने पबलिक आती है, यहां पे नाने के लिए सारीरिक पीड़ा और मानसी पीड़ा दूर होती है, यहां पे राजर रामचंदरी आयते अपना पिता दसत का पिंधान दिया था बालू मिटी से, यहां नाने से पित्रों को मोक्स मिलता है और अपने गर में चर वेसे इस कुंड का मेत्व है, यहां पे जल की करामात है, कोई पंडों की करामात नहीं है, यहां जो भी लोग आते हैं, जल में नाते हैं, और नाने के बार में अपना जिसे हनमान जी के चोला चलाते हैं, चोला उतर जाता है, वेसे ही सरीर का जो भी अलाबला होता ही, चोल बूत बनने से उसका यहां करके जो गर तरपन विदी पिंडदान कर दिया तो उसका मौक्ष हो जाता है इसलिए इसको भूतों की बावडी भी कहते हैं और वेसे गया माता के नाम से भी प्रसित है बिहार के अंदर जो गया है वहां जो कर्म होता है वो आज के दिन वहां का प इसके बावडी के प्रती विश्वास बढ़ा और लोग अपनों की आत्मा की शांती के लिए पिंडदान करते हैं इसके बाद उन्हें मुक्ती भी मिल जाती है वही दूसरी और इन्हें देखा जाए तो इन महिलाओं को किस रह यातनाय मिलती है और फिर उन्हें बावडी म फिलाल वक्त एक और ब्रेका बने रहे हमारे साथ हाणोती या बीकाना शेखवाटी या मारवाड मेवाड हो या फिर धून्दार हर जगे की खबर सिर्फ HBC News पर ब्रेक के बाद आपका स्वागत है वहीं दूसरी और इस बावडी के द्रश्य हैरत में डाल देते हैं कि आखिर किस तरह से शरीर से आत्माई निकलती है वही चोथे मंगलवार के दिन इस बावडी पर जो द्रश्य दिखाई दिता है वो सभी को हैरत में डाल देता है आज का बाद में तो आज का बाद में इस शरीर में तरमें करी निया हो जा चोड़ रहा है वही पीडित शरीर की तलब पंडितों के आवान पर अपनी असलियत कबूलती आत्माएं और आत्माओं द्वारा अपनी मुक्ती के लिए बताया गया मार्ग ऐसे कड़वे सच हैं जो आज के इस भौतिक यूग में भी भूत पे तथा आत्माओं की उपस्ति का ऐसा असर दिलाते हैं चोथे मंगलवार को हजारों लोग यहां आते हैं लोगों का मानना है कि बावली के चमतकारे के जल से सुनान करके अपने सभी पिणाओं से मुक्त होते हैं और हजारों वर्षों से शद्धालों की आसा का सलाम अपनी पिणाओं की मुक्ति के लिए इस बावली पर सनान के डियों मुडता है इसी आसा के चलते हैं लोग यहां आकर पिंडदान और पूजा करते हैं आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं कि एक साथ बैट कर लोग कैसे पिंडदान करते हैं पूजने श्री जमुमल जी दादा जी है उनका पिंडदान कराने आयत हैं यहां पे में तो उनको मोक्ष क्राप्त होगा और हमारे संग वो हमेशा रहेंगे और हम उनका आशिराद हमारे साथ रहेगा माज जो महीने में पहली मंदब यह जो अभी चल रहा है महीना यह बहुत अच्छा महीना आज कभी-कभी आता है आज का दिन यह काम करवाएगा बोप्स का तो बहुत अच्छा रहेगा उसके लिए पर अच्छा मिलेगा